वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं हूँ आपकी उर्दू अदब की टीचर। आइए देखिए मिकात चारों में एच फोर्टी थ्री में हमें आज क्या काम करना है। जैसा कि आप जानते हैं कि मिकात चारों में हमारा टॉपिक जो है वो है नादिर के साथ आँख मचोली। इसका एच फोर्टी टू तक मैं आपको करवा चुकी थी। अब आइए हमें एच फोर्टी थ्री में आज हमें करना है सफ़ा नंबर एटी एट और एटी नाइन। सफ़ा नंबर एटी एट और एटी नाइन, सफ़ा नंबर हैश एटी फोर्टी थ्री में। और घर के काम में भी हमें यही करना है, सफ़ा नंबर एटी एट और एटी नाइन। आइए देखिए जमात काम की किताब में सफ़ा नंबर एटी एट में और एटी नाइन में क्या काम का क्या जा रहा है। ये है सफ़ा नंबर एटी एट। इसमें हम सबसे पहले देखिए यहाँ पर हम अपनी डेट शो करेंगे, यानी कि तारीख मेंशन करें, जिस तारीख को आप ये काम करेंगे उस तारीख को यहाँ डेट मेंशन करें। मैं आज कर रही हूँ तो मैं आज की डेट लिखूँगी यहाँ पर। और दिन आप लिखेंगे, जो आप जिस दिन आप काम करेंगे उस दिन की डेट लिखेंगे, ठीक है। जो दिन बन जिस दिन मैं काम करूँगी उस दिन का डेट लिखिएगा, डे लिखिएगा। अब यहाँ देखिए हमें क्या काम करना, हुरूफ मिलाए और अलग करें, दस ता बारह और पढ़ाई करनी सफ़ा नंबर सेवेंटी एट। अब देखिए सफ़ा नंबर दस पे क्या लिखा हुआ है, मीम जमा हुरूफ मिलाई करेंगे पहले, मीम जमा ये जमा जे, कैसे लिखेंगे इसको, उसको मिलाना है। मीम के आधी अशकाल के साथ ये और फिर इसके बाद जे, जे को लाइन से थोड़ा नीचे एक बार यहाँ लिखना और एक बार यहाँ, यानी दो दो बार लिखने से आपकी लिखाई बेहतर होगी। अब यहाँ लिखिए नंबर ग्यारह पे क्या है, अलिफ जमा वाव जमा पे जमा रे, क्या बनाइए ऊपर। दोबारा पढ़िए, अलिफ जमा वाव जमा पे जमा रे ऊपर। इसको कैसे लिखेंगे, अलिफ वाव, वाव को तो लाइन से नीचे, पे की आधी अशकार, इसके साथ रे ऊपर। यहाँ पे है नंबर बारह पे देखिए क्या लिखा हुआ है, दाल जमा ये जमा काफ जमा दो चश्मी है जमा वाव, क्या बना ये, देखो, क्या बना ये, देखो। अब कैसे लिखने हैं देखिए, दाल, दाल थोड़ा लाइन से नीचे, ये की आधी अशकाल, इसके साथ मिलाएंगे काफ की आधी अशकाल, दो चश्मी है लिखा हुआ है हमारे पास, फिर इसके साथ मिला देंगे वाव, देखो। देखिए आप भी बिल्कुल इसी तरीके से लिखिएगा बेटा।
ठीक है? अब आइए यहाँ पे हरूफ अलग करें, हरूफ अलग करें, ठीक है? अब हमारे पास यही हरूफ ऊपर लिखे हुए हैं, हम इनको अलग अलग करना है, जैसे मीम बड़ी जमा जे। यहाँ पे नंबर ग्यारह पे लिखा हुआ है ऊपर, अलिफ जमा वाव जमा पे जमा रे। यहाँ लिखा हुआ है, देखो इसको अलग अलग हम करेंगे, तोड़ के लिखेंगे। दाल जमा ये जमा काफ जमा दो चश्मी है जमा वाव। ठीक है? सफ़ा नंबर एटी एट मुकम्मल करने के बाद देखिए सफ़ा नंबर एटी नाइन में हमारे पास क्या काम जा रहा है। ये है सफ़ा नंबर सफ़ा नंबर एटी नाइन और इसमें हमें करना है इनफरादी पढ़ाई सफ़ा नंबर सेवेंटी थ्री से सेवेंटी एट और इमला लेना है आपका, ठीक है? यहाँ पर आपको डेट शो करनी, जिस तारीख आप काम करेंगे उस ता, उसकी तारीख लिखेंगे और दिन लिखेंगे किस दिन आपने काम किया था। पहले मैं आपको पढ़ाई कर देती करवा देती हूँ, उसके बाद आपका इमला लेती हूँ, ठीक है? सेवेंटी थ्री से ये देखिए घर के जमाती का घर के काम की किताब मैंने खोली है, इसमें आपको एक पढ़ाई रिपीट करवा देती हूँ, दोहराई करवा देती हूँ। सफ़ा नंबर सेवेंटी थ्री पे लिखा हुआ है, चलो आँख मचोली खेलें, चलो आँख मचोली खेलें, अलीज़े छुप गई, अलीज़े छुप गई, सब बच्चों ने उसको ढूंढा, सब बच्चों ने उसको ढूंढा। आइए सफ़ा नंबर सेवेंटी फाइव। ये रही अली अलीज़े कुर्सी के नीचे, अब अली को ढूंढो। ये रही अलीज़े कुर्सी के नीचे, अब अली को ढूंढो। ये रहा अली दरवाजे के पीछे, ये रहा अली दरवाजे के पीछे। समीर कहाँ छुपा है, समीर कहाँ छुपा है। वो देखो समीर मेज़ के ऊपर है, वो देखो समीर मेज़ के ऊपर है। अब सामिया को ढूंढते हैं, अब सामिया को ढूंढते हैं। अली ने देख लिया, अली ने देख लिया। सामिया अलमारी के अंदर है। सफ़ा नंबर सेवेंटी एट तक मैंने आपको पढ़ाई करवा दी है, पहले भी करवा चुकी हूँ, एक बार मैंने आपको रिपीट करवा दी, ठीक है। अब जमात काम है, यहाँ पे आप इमला की हेडिंग डालेंगे।
इमला के बाद आप नंबर लिख लेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। मैं सिर्फ यहाँ पे एक तक दस तक है, लेकिन मैं सिर्फ आपके पाँच हरूफ ही लूँगी। नंबर वन पे लिखिएगा आप लोग, आ, नंबर वन पे लिखिए आँख, लिख लिया सबने? नंबर वन पे आँख। बेटा छुपा कर कॉपी बंद करके खुद काम, अच्छे बच्चे बनकर लिखिएगा खुद से। अपनी टीचर को कहिएगा, ट्यूशन वाली टीचर या अपनी मम्मा को कहिएगा, वो आपको करवाएंगी इमला, ठीक है। आँख। नंबर दो पे लिखिए कुर्सी, नंबर दो पे लिखिए कुर्सी। नंबर तीन पर दरवाज़े, नंबर तीन पे आप लोग लिखेंगे दरवाज़े। नंबर चार पे लिखिएगा छुप, नंबर चार पे छुप। नंबर पाँच पर है ढूंढा, नंबर पाँच पे क्या लिखेंगे? ढूंढा। एक बार रिपीट कर देती हूँ, आँख, कुर्सी, दरवाजे, छुप, ढूंढा, ठीक है। आइए देखिए घर के काम में हमें क्या काम करना है। हैश फोर्टी थ्री में पेज नंबर एटी एट और एटी नाइन मुकम्मल करने के बाद घर के काम की किताब में हमें सफ़ा नंबर एटी एट में हमें ये करना है। खुशखती लिखनी है और मुश्किल अल्फाज याद करने जो मैं आपका ले लिया है मैंने अभी एक दस। खुशखती वो देखो समीर मेज़ के ऊपर है, लिखा है, आप खुद कीजिएगा बेटा, दो बार लिखने हैं आपको, ठीक है। और अब सामिया को ढूंढते हैं, इसकी खुशखती करनी है। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है खुशखती, हुरूफ नए अलग करें, याद करें छः ता दस, ठीक है। हुरूफ नए अलग करें, आपको याद करना है और खुशखती करनी है। अली ने देख लिया, सामिया अलमारी के अंदर, जब भी आपको मैंने पढ़ाई करवाई थी ना, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़। बेहतर होगी। अब यहाँ लिखिए नंबर ग्यारह पे क्या है, अलिफ जमा वाव जमा पे जमा रे, क्या बनाइए? ऊपर। दोबारा पढ़िए, अलिफ जमा वाव जमा पे जमा रे ऊपर। इसको कैसे लिखेंगे? अलिफ वाव, वाव को तो लाइन से नीचे, पे की आधी अशकार, इसके साथ रे ऊपर। यहाँ पे है नंबर बारह पे देखिए क्या लिखा हुआ है, दाल जमा ये जमा काफ जमा दो चश्मी है जमा वाव, क्या बना ये? देखो, क्या बना ये? देखो। अब कैसे लिखने हैं देखिए, दाल, दाल तो लाइन से नीचे, ये की आधी अशकाल, इसके साथ मिलाएंगे काफ की आधी अशकाल, दो चश्मी है लिखा हुआ है हमारे पास, फिर इसके साथ मिला देंगे वाव। देखो, देखिए आप भी बिल्कुल इसी तरीके से लिखिएगा बेटा।
ठीक है? अब आइए यहाँ पे हरूफ अलग करें, हरूफ अलग करें, ठीक है? अब हमारे पास यही हरूफ ऊपर लिखे हुए हैं, हम इनको अलग अलग करना है, जैसे मीम बड़ी जमा जे। यहाँ पे नंबर ग्यारह पे लिखा हुआ है ऊपर, अलिफ जमा वाव जमा पे जमा रे। यहाँ लिखा हुआ है, देखो इसको अलग अलग हम करेंगे, तोड़ के लिखेंगे। दाल जमा ये जमा काफ जमा दो चश्मी है जमा वाव। ठीक है? सफ़ा नंबर एटी एट मुकम्मल करने के बाद देखिए सफ़ा नंबर एटी नाइन में हमारे पास क्या काम जा रहा है। ये है सफ़ा नंबर सफ़ा नंबर एटी नाइन और इसमें हमें करना है इनफरादी पढ़ाई सफ़ा नंबर सेवेंटी थ्री से सेवेंटी एट और इमला लेना है आपका, ठीक है? यहाँ पर आपको डेट शो करनी, जिस तारीख आप काम करेंगे उस ता, उसकी तारीख लिखेंगे और दिन लिखेंगे किस दिन आपने काम किया था। पहले मैं आपको पढ़ाई कर दे करवा देती हूँ, उसके बाद आपका इमला लेती हूँ, ठीक है? सेवेंटी थ्री से ये देखिए घर के जमाती का घर के काम की किताब मैंने खोली है, इसमें आपको एक पढ़ाई रिपीट करवा देती हूँ, दोहराई करवा देती हूँ। सफ़ा नंबर सेवेंटी थ्री पे लिखा हुआ है, चलो आँख मचोली खेलें, चलो आँख मचोली खेलें, अलीज़े छुप गई, अलीज़े छुप गई, सब बच्चों ने उस सेवेंटी थ्री से ये देखिए घर के जमाती का घर के काम की किताब मैंने खोली है, इसमें आपको एक पढ़ाई रिपीट करवा देती हूँ, दोहराई करवा देती हूँ। सफ़ा नंबर सेवेंटी थ्री पे लिखा हुआ है, चलो आँख मचोली खेलें, चलो आँख मचोली खेलें, अलीज़े छुप गई, अलीज़े छुप गई, सब बच्चों ने उसको ढूंढा, सब बच्चों ने उसको ढूंढा। आइए सफ़ा नंबर सेवेंटी फाइव। ये रही अली अलीज़े कुर्सी के नीचे, अब अली को ढूंढो। ये रही अलीज़े कुर्सी के नीचे, अब अली को ढूंढो। ये रहा अली दरवाजे के पीछे, ये रहा अली दरवाजे के पीछे। समीर कहाँ छुपा है, समीर कहाँ छुपा है।
वो देखो समीर मेज़ के ऊपर है। वो देखो समीर मेज़ के ऊपर है। अब सामिया को ढूंढते हैं। अब सामिया को ढूंढते हैं। अली ने देख लिया। अली ने देख लिया। सामिया अलमारी के अंदर है। सफ़ा नंबर सेवेंटी एट तक मैंने आपको पढ़ाई करवा दी है। पहले भी करवा चुकी हूँ, एक बार मैंने आपको रिपीट करवा दी, ठीक है? अब जमात काम है, यहाँ पे आप इमला की हेडिंग डालेंगे। इमला के बाद आप नंबर लिख लेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। मैं सिर्फ यहाँ पे एक तक दस तक है, लेकिन मैं सिर्फ आपके पाँच हरूफ ही लूँगी। नंबर वन पे लिखिएगा आप लोग, आ, नंबर वन पे लिखिए आँख, लिख लिया सबने? नंबर वन पे आँख। बेटा छुपा के कॉपी बंद करके खुद काम, अच्छे बच्चे बनकर लिखिएगा खुद से। अपनी टीचर को कहिएगा, ट्यूशन वाली टीचर या अपनी मम्मा को कहिएगा, वो आपको करवाएंगी इमला, ठीक है? आँख। नंबर दो पे लिखिए कुर्सी, नंबर दो पे लिखिए कुर्सी। नंबर तीन पर दरवाज़े, नंबर तीन पे आप लोग लिखेंगे दरवाज़े। नंबर चार पे लिखिएगा छुप। इमला के बाद आप नंबर लिख लेंगे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। मैं सिर्फ यहाँ पे एक तक दस तक है, लेकिन मैं सिर्फ आपके पाँच हरूफ ही लूँगी। नंबर वन पे लिखिएगा आप लोग, आ, नंबर वन पे लिखिए आँख, लिख लिया सबने? नंबर वन पे आँख। बेटा छुपा के कॉपी बंद करके खुद काम, अच्छे बच्चे बनकर लिखिएगा खुद से। अपनी टीचर को कहिएगा, ट्यूशन वाली टीचर या अपनी मम्मा को कहिएगा, वो आपको करवाएंगी इमला, ठीक है? आँख। नंबर दो पे लिखिए कुर्सी, नंबर दो पे लिखिए कुर्सी। नंबर तीन पर दरवाज़े, नंबर तीन पे आप लोग लिखेंगे दरवाज़े। नंबर चार पे लिखिएगा छुप, नंबर चार पे छुप। नंबर पाँच पर है ढूंढा, नंबर पाँच पे क्या लिखेंगे? ढूंढा। एक बार रिपीट कर देती हूँ, आँख, कुर्सी, दरवाजे, छुप, ढूंढा, ठीक है। आइए देखिए घर के काम में हमें क्या काम करना है। हैश फोर्टी थ्री में पेज नंबर एटी एट और एटी नाइन मुकम्मल करने के बाद घर के काम की किताब में हमें सफ़ा नंबर एटी एट में हमें ये करना है। खुशखती लिखनी है और मुश्किल अल्फाज याद करने जो मैं आपका ले लिया है मैंने अभी एक दस।
खुशखती वो देखो समीर मेज़ के ऊपर है, लिखा है आप खुद कीजिएगा बेटा, दो बार लिखना है आपको, ठीक है। और अब सामिया को ढूंढते हैं, इसकी खुशखती करनी है। उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है खुशखती, हुरूफ नए अलग करें, याद करें छः ता दस, ठीक है। हुरूफ नए अलग करें, आपको याद करना है और खुशखती करनी है। अली ने देख लिया, सामिया अलमारी के अंदर, जब भी आपको मैंने पढ़ाई करवाई थी ना, ठीक है। ओके, अल्लाह हाफिज़।